राइबरेली समाचार चैनल से जुड़े हजारों दर्शकों खबरों को देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद पेट्रोल पंप के सामने लगी बाइक बनी आग का गोला राय वरेली सिविल लाइन के स्थित में Reliance पेट्रोल पंप के सामने बाइक में लगी अचानक आग से मचा हर कम घटना लगभग आठ से नौ के बीच की बात है पेट्रोल पंप के सामने काफी देर तक जलती रही बाइक पेट्रोल पंप पर रखे फायर किट का नहीं किया स्तेमल, जब कुछ दूर पर ही था पेट्रोल टैंक हो सकता था बड़ा होगसा तमाश पीन बने रहे सेकड़ों लोग पेट्रोल पंप कर्मी सूचना पर पहुची फायर विग्रेट कर्मियों ने आग पर पाया काबू शहर कोतवाली छेत्र के सिविल लाइन्स के पास रिलायन्स पेट्रोल पंप का मामला बाइट किसकी है यह पता नहीं चला हाईवे से हजारों वहन आते जाते तमाश पीन बने रहे राय बरेली समाचार चैनल को सबस्क्राइब करें यूट्यूब में कमेंट करें लाइक एवं खबरों को अन्य ग्रोप में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें चैनल से जुड़े सभी दर्शकों का खबर देखने के लिए धन्यवाद रायबरेली समाचार चैनल से जुड़े हजारों दर्शकों खबरों को देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद पेट्रोल पंप के सामने लगी बाइक बनी आग का गोला रायबरेली सिविल लाइन के स्थित में रिलायन्स पेट्रोल पंप के सामने बाइक में लगी अचानक आग से मचा हर कम, घटना लगभग आठ से नौ के बीच की बात है पेट्रोल पंप के सामने काफी देर तक जलती रही बाइक, पेट्रोल पंप पर रखे फायर किट का मही कि अस्तेमल, जब कुछ दूर पर ही था पेट्रोल टैंक हो सकता था बड़ा होटसा. तमाश पीन बने रहे सेक्रों लोग पेट्रोल पंप कर्मी. सूचना पर पहुची फायर विग्रेट कर्मियों ने आग पर पाया काबु शहर कोतवाली छेत्र के सिविल लाइन्स के पास रिलाइन्स पेट्रोल पंप का मामला. बाइक किसकी है यह पता नहीं चला हाइवे से हजारों वहन आते जाते तमाश पीन बने रहे. राइबरेली समाचार चैनल को सब्सक्राइब करें यूट्यूब में कमेंट करें लाइक एवं खबरों को अन्य ग्रोप में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें चैनल से जुड़े सभी दर्शकों का खबर देखने के लिए धन्यवाद. राइबरेली समाचार चैनल से जुड़े हजारों दर्शकों खबरों को देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद पेट्रोल पंप के सामने लगी बाइट गनिया